राज्य स्तरीय क्रिकेट प्रतियोगिता अंडर चौदह बालक का जिलाधिकारी ने किया उद्घाटन। 10 नवंबर से 16 नवंबर तक होगा क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन। सहरसा के स्थानीय सहरसा स्टेडियम में सात दिवसीय राज्य स्तरीय विद्यालय क्रिकेट प्रतियोगिता का शुभारंभ जिलाधिकारी श्री वैभव चौधरी द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। उत्साहपूर्ण वातावरण में आयोजित कार्यक्रम के अवसर पर जिलाधिकारी ने राज्य स्तरीय क्रिकेट प्रतियोगिता में भाग ले रहे प्रतिभागियों एवं संबंधित दल संरक्षक से परिचय प्राप्त किया एवं उन्हें बेहतर प्रदर्शन हेतु प्रोत्साहित किया। उक्त अवसर पर उपस्थित प्रतिभागियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि सात दिवसीय राज्य स्तरीय क्रिकेट प्रतियोगिता प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को अपने प्रतिभा प्रदर्शन हेतु उचित मंच प्रदान करता है एवं उत्कृष्ट प्रदर्शन संबंधित खिलाड़ी को पहचान बनाने में मदद करेगा, साथ ही निरंतर अच्छा प्रदर्शन सुखद भविष्य निर्माण में भी सहायक होगा। अतः प्रत्येक प्रतिभागी को मैच में उत्कृष्ट प्रदर्शन हेतु तत्पर होना चाहिए। जिलाधिकारी महोदय ने कहा कि राज्य सरकार प्रत्येक युवा के समेकित विकास हेतु कृत संकल्पित है। युवाओं को उच्च शिक्षा प्राप्ति में सहायता हेतु विभिन्न योजनाएं संचालित है,स साथ ही विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं का जिला स्तर निरंतर आयोजन प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को उच्च स्तर पर प्रतिभा प्रदर्शन हेतु सेतु के रूप में कार्य करता है। जिलाधिकारी श्री वैभव चौधरी ने युवाओं से पूर्ण तत्परता से सही दिशा में कार्य करने एवं प्राप्त अवसरों से लाभान्वित होने की सलाह दी। दिनांक 10 नवंबर से 16 नवंबर 2024 तक आयोजित राज्य स्तरीय क्रिकेट प्रतियोगिता अंडर 14 बालक में कुल 38 टीम भाग ले रही है। 20 ओवर का फाइनल मैच 16 नवंबर 2024 को आयोजित होगा। उप विकास आयुक्त श्री संजय कुमार निराला ने उपस्थित खिलाड़ियों को अच्छे प्रदर्शन हेतु प्रोत्साहित किया। आयोजित कार्यक्रम के अवसर पर जिला खेल पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी, सदर एसडीपीओ, जिला परिषद उपाध्यक्ष धीरेन्द्र यादव, रोशन सिंह धोनी सहित अन्य उपस्थित थे। वहीं आनंद झा ने बखूबी अंदाज में मंच का संचालन किया। आज खेले गए मैचों का परिणाम निम्न प्रकार है। पटना बनाम मुंगेर, पटना सुपर ओवर से जीता। समस्तीपुर बनाम मधुबनी, समस्तीपुर 41 रन से जीता। वैशाली बनाम जहानाबाद, वैशाली आठ विकेट से जीता। सीतामढ़ी बनाम अरवल, सीतामढ़ी 12 रन से जीता। मुजफ्फरपुर बनाम शिवहर, मुजफ्फरपुर वॉक ओवर में जीता। किशनगंज बनाम सुपौल, किशनगंज पाँच विकेट से जीता।
मधुबनी और समस्तीपुर से आग्रह करना चाहूँगा कि आप यहाँ से पेपर ले जाएँ और अपना प्लेयर लिस्ट।
जी हाँ, सहरसा जिला में अंडर 14 राज्य स्तरीय क्रिकेट प्रतियोगिता आयोजन किया जा रहा है। इसमें सभी अड़तीस जिलों की टीम हमारे सहरसा में आएँगी, जो अगले सात दिन तक चलेगा। इसमें जो भी हमारी टीम विजयी होगी उसको राष्ट्रीय स्तर पर खेलने का सौभाग्य प्राप्त होगा। तो ये खेल विभाग बिहार सरकार की ओर से इसको हम लोग धन्यवाद देते हैं कि सहरसा जिले को इतना अच्छा सौभाग्य आज प्राप्त हुआ है इतने बड़े इवेंट का आयोजन करने का। बच्चों के लिए, उनके साथ हुई टीम के सभी मैनेजर्स के लिए, कोचेस के लिए अच्छी व्यवस्था की गई है ताकि किसी को भी रुकने में कहीं पर दिक्कत नहीं हो। साथ ही साथ दो जगहों पर अभी मैच चल रहा है, पटेल मैदान में और जिला के सहरसा स्टेडियम में, जहाँ पर पैरेलली हमारी टीमों के द्वारा मैच अभी खेले जा रहे हैं।